हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guruji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के 16 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे दोस्तों, इसीलिए video के अंत तक बने रहिए। तो इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, देखिए जैसे कि प्रश्न दिया गया है कि हम लोगों का तैरना का दिया गया है संबंध नदी से, तो उसी प्रकार से चढ़ना का संबंध किससे होगा, और यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है, तो इस प्रश्नवाचक चिन्ह पे चारों ऑप्शन में से कौन सा भरा जाएगा दोस्तों। और भी प्रश्न दिया गया है, जैसे देखिए 36 का संबंध लिखा हम लोगों का 144 से, तो उसी प्रकार से 49 का संबंध किससे होगा, और यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है, तो इस प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। जैसे और भी प्रश्न दिया गया दोस्तों, देखिए एम ओ क्यू एस का संबंध लिखा है ए सी ई जी, उसी प्रकार से पी आर टी भी का संबंध किससे होगा, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो video के अंत तक बने रहिए दोस्तों, आपको सभी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो भी हाल ही के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इस video में किस किस वर्ष के प्रश्न को शामिल किए हैं, प्रीवियस पेपर के सारे प्रश्न हैं दोस्तों, 2020, 21, 20, 19, 18, 17 तक के प्रश्न जो बार बार रिपीट कर रहे हैं, पूछे जा रहे हैं, आगामी एग्जाम में आ सकते हैं, उस तरीके के प्रश्न को शामिल किए हैं। कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं दोस्तों जो बार बार एग्जाम में रिपीट करते हैं। तो ये पार्ट नंबर हम लोगों का छप्पन है दोस्तों, जिसने पार्ट पचपन तक नहीं देखे हैं तो चैनल पे जाके video सेक्शन में देख लीजिए, क्योंकि सारे पार्ट मोस्ट रिपीटेड प्रश्न के हैं। और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, उसका भी लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं बारी बारी से सारे क्वेश्चन को कि पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने क्या कर। इनमें से आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो SSC, bank, railway, CGL, ALP technician, MTS, CHSL, CPO, SSC GD, CISF, UKPSC, DSSB, CTET, IB, SSC stenographer, DRDO, यदि आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस, दरोगा, navy, Agniveer, GD, bank PO, clerk, group D, NTPC, RPF, army, SSB, ITBP, CRPF, या आप किसी और भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो बिहार सचिवालय हो, बिहार पुलिस हो, UPSI, UP police, Delhi head constable, Rajasthan police, सभी के लिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक इसी एग्जाम के लिए, जितना भी गवर्नमेंट एग्जाम है सभी के लिए यह video इंपॉर्टेंट है। तो आइए दोस्तों देखते हैं बारी बारी से सारे क्वेश्चन को कि पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है। पेन पेपर लेके बैठिए दोस्तों और सॉल्व करते हुए चलिए, और आप जरूर कमेंट करके बताएंगे 16 में से आपके कितने प्रश्न सही हो पाए। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि सर पहला क्वेश्चन दिया गया है कि तैरना का संबंध यदि नदी से वो लिख दिया है तो उसी प्रकार से चढ़ना का संबंध किससे होगा, और यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है। तो कैसे करेंगे सर इस तरीके के प्रश्न को, आप video के अंत तक बने रहिए, आपको सभी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी तरीके के। देखिए जैसे तैरना का संबंध दिया गया दोस्तों नदी से, तो उसी प्रकार से चढ़ना का संबंध किससे होगा, तो जिस प्रकार से सर हम लोग क्या करते हैं नदी में जाके तैरते हैं, तो उसी प्रकार से हम लोग पर्वत पे क्या करेंगे दोस्तों, चढ़ना का संबंध किससे हो जाएगा, पर्वत से। जिस प्रकार से हम लोगों का कि सर नदी में हम लोग तैर सकते हैं तो उसी प्रकार से हम लोग पर्वत पर क्या करते हैं, चढ़ सकते हैं। तो इसीलिए हम लोगों का ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे किए सर। जैसे सिंपल सा लिखा है कि तैरना का संबंध किससे लिखा है, तो नदी से। जिस प्रकार हम लोग नदी में जाके तैर सकते हैं उसी प्रकार से पर्वत पर हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, चढ़ाई करते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। वाट के स्थान पर यानी प्रश्नवाचक चिन्ह पर क्या आ जाएगा, पर्वत आ जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। video को पॉज कर लीजिए यानी रोक लीजिए और आप अपने से सॉल्व कीजिए, क्या हो पा रहा है आपसे इस तरीके के प्रश्न को। देखिए जैसे कि अगला प्रश्न लिखा हम लोगों का कि सर 36 का संबंध लिखा है किससे लिखा हुआ है, तो देखिए 36 का संबंध लिखा हम लोगों का 144 से, ठीक है सर। और यहाँ पे लिखा हुआ है समानुपात, और उसके बाद लिखा है उनचास, और यहाँ पे दिया गया है प्रश्नवाचक चिन्ह। तो इसी जगह पर क्या आएगा और कैसे करेंगे, तो देखिए आपको तरीका बताते हैं दोस्तों, हुआ क्या है और यहाँ पे कैसे करेंगे। तो देखिए अगर देखा जाए कि आखिर 36 से 144 कैसे लिखा होगा, उसी प्रकार से उनचास से लिखा है प्रश्नवाचक चिन्ह। तो देखिए यहाँ से अगर हम लोग एक तरीका मालूम करेंगे आखिर 36 से सर 100 गया होगा, 144 तो कैसे गया होगा, तो देखिए क्या क्या होगा कि सर इसमें गुना क्या कर दिया होगा दोस्तों, चार कर दिया होगा। क्या कर दिया होगा, 36 में चार से गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 144। उसी प्रकार से सर हम लोग उनचास में अगर वहाँ चार से गुना किए तो यहाँ भी क्या करेंगे दोस्तों, चार से गुना कर देंगे। तो जैसे ही चार से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए तो, तो यहाँ पे कर लीजिए दोस्तों उनचास और गुना क्या चार, तो ये देखिए नौ के छत्तीस करी छः हासिल रहा तीन, चार चौक सोलह, तीन क्या हो जाएगा उन्नीस। यानी प्रश्नवाचक चिन्ह पर क्या आएगा सर हम लोगों का एक सौ छियानवे आएगा। किस ऑप्शन में है, तो देखिए ऑप्शन नंबर फोर में है, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे तरीका क्या है कि सर 36 से 144 कैसे लिखा था, तो 4 से गुना किया था, 36 में 4 से गुना कर देंगे तो 146। उसी प्रकार से उनचास में क्या करेंगे, 4 से गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा हम लोगों का एक सौ छियानवे हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। देखिए ऐसे भी आप एक लॉजिक लगा सकते थे दोस्तों, कैसे, देखिए एक लॉजिक और भी यहाँ पे लग सकता है हम लोगों का, अगर बहुत सारा स्टूडेंट ऐसे भी सोच सकते हैं कैसे। देखिए क्या करेंगे इसमें कि सर 36 लिखा है तो यहाँ पे क्या क्या है, 6 का स्क्वायर लिखा है, क्या लिखा है, 6 का स्क्वायर, 144 लिखा है तो किसका किसका लिखा है, 12 का स्क्वायर लिखा है, यानी ई सर 6 का स्क्वायर लिखा है, ई 12 का स्क्वायर लिखा है। उसी प्रकार से ई देखिए ई किसका स्क्वायर है दोस्तों, 7 का स्क्वायर है, यानी देखिए 6 से हम लोगों का कितना हो जा रहा है, 12 हो जा रहा है, यानी कि उसी प्रकार से 7 से क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे 14 हो जाएगा, यानी छः दूना यहाँ पे गुना क्या कर दिया है, दो कर दिया। उसी प्रकार से यहाँ भी गुना क्या हो जाएगा दोस्तों, दो हो जाएगा, तो चौदह का स्क्वायर कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सौ छियानवे। तो ऐसे भी हम लोग लॉजिक लगा सकते थे और इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर फोर आ सकता था।
चाहे आप जैसे भी आपके सामने लॉजिक आए दिमाग में, जिस तरीके से काम कर पाए तो उस तरीके से भी प्रश्न आपका सॉल्व हो जाएगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी लॉजिक से हम लोग कर सकते हैं, पहले जो लॉजिक लगाए उससे भी हो सकता है, इस तरीके से भी कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, आप अंत तक बने रहिए, आपको सभी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ अलग अलग चैप्टर से, जैसे कोडिंग डिकोडिंग और भी चैप्टर से है दोस्तों प्रश्न, इसीलिए अंत तक बने रहिए। रैंकिंग, पजल सभी चैप्टर से शामिल है। देखिए जैसे दिया गया है सर हम लोगों का कि एम लिखा है और यहाँ पे देखिए लिखा है क्या कि सर एम लिखा है, उसके बाद हम लोगों का क्या लिखा है ओ लिखा है, उसके बाद क्यू लिखा हुआ है और एस लिखा है, और यहाँ पे दिया गया है ए, उसके बाद सी, ई और क्या लिखा हुआ है दोस्तों हम लोगों का जी, और यहाँ पे समानुपात का चिन्ह दे दिया है, लिखा है पी, हम लोगों का पी आर टी और भी, और यहाँ पे है सर प्रश्नवाचक चिन्ह। तो तरीका को देखिए कैसे हुआ और यहाँ पे हम लोग कैसे कर सकते हैं। तो देखिए अगर बात किया जाए दोस्तों कि यहाँ पे कैसे करेंगे प्रश्न को, तो देखिए जैसे दिया गया हम लोगों के सामने कि सर एम से यदि हम लोग ओ पे, यहाँ पे देखिए एम से यदि ओ पे जाएंगे तो कितना का वृद्धि होगा, यानी कितना लेटर जोड़ना होगा, दो लेटर जोड़ना होगा, क्योंकि एम के बाद क्या होता है दोस्तों एन और ओ। उसी प्रकार से ओ से यदि हम लोग क्यू पे जाएंगे दोस्तों तो कितना लेटर जोड़ना होगा, प्लस दो लेटर जोड़ना होगा। उसी प्रकार से क्यू से यदि एस पे जाएंगे तो कितना लेटर जोड़ना होगा, दो लेटर जोड़ना होगा। यानी कि सर यहाँ पे जो है हम लोगों का दो दो का क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है, यानी दो दो लेटर जोड़ रहा है। उसी प्रकार से देखिए ए से सी पे जाएंगे तो कितना करना होगा सर, प्लस दो लेटर जोड़ना होगा। सी से यदि ई पे जाएंगे तो यहाँ पे कितना लेटर जोड़ना होगा, प्लस दो लेटर। और ई से यदि हम लोग जी पे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ भी कितना लेटर जोड़ना होगा, प्लस दो लेटर जोड़ना होगा। देख लीजिए आजकल टीसीएस एजेंसी जो एग्जाम करवा रही है वो किस तरीके के प्रश्न पूछ रहे हैं। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए दोस्तों कि यहाँ पे क्या हुआ है, तो ये देखिए सर पी से यदि आर पे जाएंगे तो कितना लेटर, प्लस दो लेटर। उसी प्रकार से आर से टी पे गए दोस्तों तो दो लेटर जोड़े, यानी टी से यदि भी पे जाएंगे तो टी के बाद क्या होता है यू और भी, तो दो लेटर ना जोड़ रहे हैं, ठीक है सर। तो इसी तरीके का आपको वहाँ पे ऑप्शन ढूंढना है कि कौन सा ऑप्शन इस तरीके से हो रहा है। तो पहला नंबर ऑप्शन उठा के देखते हैं, यानी कि पहला ऑप्शन अगर हम लोगों का बात किया जाए कि सर पहला ऑप्शन दिया गया, इसको उठा लीजिए। जैसे पहला ऑप्शन में दिया गया हम लोगों का कि सर ओ है, उसके बाद हम लोगों का क्यू है, उसके बाद लिखा है एस और क्या है यू है। तो देखिए इसमें हम लोगों का इस तरीके का संबंध लगा है क्या, तो देखिए ओ से यदि हम लोग जाएंगे सर क्यू पे तो यहाँ पे प्लस दो किया होगा, और क्यू से यदि एस पे जाएंगे तो प्लस क्या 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 होगा दोस्तों दो, और एस से यू पे जाएंगे तो कितना क्या होगा प्लस दो क्या होगा। तो बिल्कुल सर हम लोगों का कौन सा ऑप्शन यहाँ पे भरा जाएगा, यानी कि यहाँ पे जो है हम लोगों का आएगा दोस्तों ओ आ जाएगा, उसके बाद हम लोगों का क्यू हो जाएगा, उसके बाद एस हो जाएगा और क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न अभी हाल ही के एग्जामों में देखा गया दोस्तों कि किस तरीके का आजकल प्रश्न आ रहे हैं, बल्कि बहुत सारा स्टूडेंट ऐसे संबंध करने लगते हैं कि सर एम से आखिर लिखा होगा ए तो ई कैसे लिखा होगा, ई तो समझ में ही नहीं रहा, ओ से अगर हम लोग रिलेशन निकालेंगे सी से तो पता ही नहीं चल पाएगा। तो यहाँ पे इस तरीके का लॉजिक लगाया कि एक एक में दो दो का वृद्धि, इसमें भी दो दो का वृद्धि, इसमें भी, तो इस साइड में भी जो काम देखिए समानुपात क्या कहता है, जो काम आप उधर किए वही काम आप इधर कीजिए। यानी इस चार बिंदी का मतलब ही यही होता है दोस्तों कि बिंदी चार बिंदी के पहले जो काम उधर हो रहा है यानी दो दो का वृद्धि, इधर भी क्या होगा, दो दो का वृद्धि होगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन किस तरीके से दिया गया है कि नीचे दिए गए चार समूहों में से उसको ज्ञात कीजिए जो समूह के समान है। यानी कहने का मेरा मकसद क्या है कि ये समूह जैसे वो लिखा है तो इसी समूह के जैसा कौन सा हम लोगों का दिख रहा है, ये ऑप्शन में से कौन सा ए बी सी डी कौन सा होगा। तो तरीका को समझेंगे आखिर कैसे लिखा है। तो देखिए अगर बात किया जाए दोस्तों, अगर क्वेश्चन की बात किया जाए कि तेईस से अगर तीस पे गया है दोस्तों, तो पहले यहाँ पे विचार कीजिए तेईस से तीस पे गया है तो कितना का वृद्धि किया है, तो यहाँ पे सर प्लस सात कितना जोड़ा है हम लोगों का, प्लस सात। और तीस से यदि हम लोग सैंतीस पे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ भी कितना जोड़ा है हम लोगों का, प्लस सात जोड़ा है, ठीक है सर, यानी सात सात का वृद्धि हुआ। तो देखिए तो ऑप्शन नंबर यदि हम लोग एक को उठा के देखेंगे, क्या ऑप्शन नंबर ए अगर बारह है, उसके बाद हम लोगों को उन्नीस है और यहाँ पे पच्चीस, तो क्या इसमें सात सात का वृद्धि हो रहा है। तो यहाँ से अगर उन्नीस पे जाएंगे तो यहाँ तो सात जोड़ा है, ठीक है सर। उन्नीस में यदि हम लोग सात जोड़ेंगे दोस्तों तो क्या पच्चीस हो रहा है, देखिए तो, तो सर उन्नीस में एक बीस अच्छा छब्बीस से हो रहा है, सात जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा छब्बीस, तो यहाँ पे सात थोड़ी जोड़ा है बल्कि कितना जोड़ दिया है हम लोगों का, छः जोड़ दिया। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, नहीं हो पाएगा, ठीक है सर। उसी प्रकार से दूसरा ऑप्शन को उठा के देखिए, दूसरा ऑप्शन जैसे ही बात किया जाए कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पे ले लेते हैं, दूसरा ऑप्शन जैसे करेंगे छः है, उसके बाद है सर हम लोगों का तेरह है और क्या लिखा हुआ है हम लोगों का बीस लिखा है। तो देखिए तो इसमें दिया गया है कि तरीका लगा के देखिए हो रहा है क्या कि सर छः से यदि हम लोग जाएंगे तेरह पे तो यहाँ पे कितना का वृद्धि हुआ है, तो देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए दोस्तों तो प्लस कितना का किया है उसने, देखिए छः से हम लोग किस पे जा रहे हैं तेरह पे, तो छः से तेरह पे जा रहे हैं तो प्लस सात का वृद्धि हुआ है, ठीक है सर। और तेरह से यदि हम लोग बीस पे जाएंगे तो यहाँ भी देखिए प्लस क्या किया है दोस्तों, सात का वृद्धि। तो कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से समूह में सात सात यानी जोड़े हैं तो उसी प्रकार से इसमें भी सात सात जोड़ेंगे, तो ऑप्शन नंबर दूसरा आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, आप अंत तक एकदम बने रहिए, आपको सभी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देखिए अगला क्वेश्चन किस तरीके से यानी श्रृंखला से दिया गया है, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह, ये भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। देखिए जैसे लिखा है दो है, उसके बाद आठ है, उसके बाद हम लोगों का अट्ठारह लिखा है, उसके बाद लिखा है बत्तीस लिखा है, उसके बाद लिखा है पचास लिखा है, और उसके बाद यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है। तो तरीका को समझिए आखिर कैसे करेंगे। सबसे पहले सीरीज को देखेंगे, सीरीज कैसे चल रहा है, बढ़ रहा है कि घट रहा है, आखिर क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे अगर दो से यदि सर हम लोग आठ पे जाएंगे तो सीरीज हम लोगों का बढ़ा है, कितना बढ़ा है, छः बढ़ा हुआ है। उसी प्रकार से अगर आठ से अट्ठारह पे जाएंगे तो कितना बढ़ा हुआ है हम लोगों का, दस बढ़ा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ से अगर इस पे जाएंगे तो यहाँ देखिए तो कितना बढ़ा हुआ है कि सर यहाँ तो हम लोगों का दस हुआ, अट्ठारह से अगर बत्तीस पे जाएंगे तो कितना जोड़ना होगा और यहाँ पे कितना का वृद्धि हो रहा है। तो सर इस पे देखिए ना अट्ठारह से जाएंगे तो यहाँ पे चौदह का वृद्धि हुआ, कितना का वृद्धि हुआ दोस्तों, चौदह का। ठीक है सर, अगला देखिए यदि बत्तीस से हम लोग पचास पे जाएंगे तो बत्तीस से पचास पे जाएंगे तो कितना जोड़ना होगा, अट्ठारह जोड़ना होगा। ठीक है सर, तो अगला क्या जोड़ देंगे, तो आप ध्यान दीजिएगा और गौर कीजिएगा कि आखिर हो क्या रहा है और यहाँ पे किस तरीके से संबंध चला हुआ है। देखिए जैसे देखिए छः से क्या हो रहा है दोस्तों, दस हो रहा है, तो यहाँ पे प्लस कितना का, चार का वृद्धि, दस से यहाँ पे चौदह प्लस क्या दोस्तों, चार का वृद्धि, चौदह से क्या हो रहा है अट्ठारह, यानी कि यहाँ पे प्लस चार का वृद्धि, और अट्ठारह में जो अगला जाएगा दोस्तों प्लस चार के अट्ठारह चार क्या होता है हम लोगों का, तो सर अट्ठारह में चार जोड़ देंगे तो बाईस हो जाएगा, तो बाईस का वृद्धि होगा, यानी पचास में हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, बाईस जोड़ देंगे। तो जैसे ही पचास में बाईस जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा कि सर बहत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, हम लोगों का प्रश्नवाचक चिन्ह पर बहत्तर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे कि क्वेश्चन इस तरीके के आए तो हम लोग कैसे करेंगे एग्जाम में। तरीका बस आपको अपनाना है कि हाँ सर पहले सीरीज देखेंगे बढ़ रहा है कि घट रहा है। तो यहाँ पे देखिए कि सीरीज हम लोगों का बढ़ रहा था तो उसी तरीके से बढ़ा दिए और देखिए कितना कितना का वृद्धि हो रहा था। इस तरीके से करने के बाद इसका आंसर निकल गया। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों का कर रहा है क्या, देखिए अंधेरा का संबंध दिया है प्रकाश, और यहाँ क्वेश्चन मार्क, यहाँ भी क्वेश्चन मार्क, यानी दोनों जगह क्वेश्चन मार्क है। यहाँ पर क्या आएगा, तो देखिए कैसे लिखा होगा। तो जिस प्रकार से देखिए दोस्तों अंधेरा का संबंध या प्रकाश, यानी कि यहाँ पे क्या संबंध हो रहा है सर, उल्टा लिखा है, क्या लिखा है, उल्टा, यानी अंधेरा का उल्टा क्या हो जाएगा, प्रकाश हो जाएगा। तो यहाँ भी दोनों प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर ऑप्शन देखेंगे कौन सा ऑप्शन हम लोगों का हो सकता है। <clears throat> देखिए यहाँ पे एक चौथा ऑप्शन कर लीजिएगा दोस्तों, आ, कोई नहीं, यहाँ पे क्या कर लीजिएगा, कोई नहीं, यहाँ पे छूट गया है, यानी कि टाइपिंग में कोई नहीं, समझे ना। <clears throat> तो हम लोगों का कौन सा हो जाएगा दोस्तों, अगर इसमें देखा जाए कि कौन यहाँ जैसे अंधेरा का संबंध या प्रकाश से, तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया है, तो उसी प्रकार से देखिए <clears throat> तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो सर ऑप्शन नंबर <clears throat> हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सही हो जाएगा, यानी गर्म का संबंध क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। जिस प्रकार से देखिए अंधेरा का संबंध प्रकाश से है, यानी उल्टा दिया है, तो उसी प्रकार से गर्म का संबंध क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर एक आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ उल्टा दिया था, अंधेरा का प्रकाश, उसी प्रकार से गर्म का उल्टा क्या होता है, ठंडा होता है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, सातवां नंबर।
देखिए जैसे दिया गया दोस्तों सातवां नंबर क्वेश्चन कैसे करेंगे सर, यहाँ पे देखिए आपको हर पार्ट में बता चुके हैं कि सर ए से लेकर हम लोगों का जेड तक अगर देखा जाए तो 26 लेटर होता है, ए का एक होता है, बी का क्या होता है दोस्तों दो होता है, सी का तीन होता है, डी का क्या होता है चार होता है, ई का क्या होता है दोस्तों पाँच होता है। अब पूरा नहीं लिखेंगे, पूरा आपको याद कर लेना है लिख के कि एफ का छः होता है, जी का सात होता है, एच का आठ होता है। यदि पूरा आप छब्बीसों अगर याद कर लेते हैं तो प्रश्न बनाने में आपको काफ़ी सुविधा होगी। ये देखिए जैसे यहाँ पे हम लोग संबंध दे दिया है कि ए का संबंध क्या लिखा है सर, एक लिखा है। उसी प्रकार देखिए ए लिखा है, उसके बाद सी लिखा है और उसके बाद ई लिखा है, तो इसको लिखा है सर हम लोगों का नाइन। तो कैसे लिखा होगा, तो ये देखिए ए का क्या होता है हम लोगों का, सी का क्या होता है और ई का क्या होता है। तो सर ए का एक होता है प्लस सी का तीन होता है प्लस ई का क्या होता है पाँच। अगर इन सभी को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच, देखिए क्या हो जाएगा दोस्तों नौ हो जाएगा। तो उसी प्रकार से आपसे पूछा किसका है, तो देखिए यहाँ पे पूछा है सर ए है, उसके बाद आर है और क्या है टी है। तो देखा जाए इसका यदि हम लोग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा सर, हम लोगों का ए का कोड कितना हो जाएगा, तो ए का कोड एक होता है, आर का कोड कितना होता है अट्ठारह होता है और टी का कोड क्या होता है दोस्तों हम लोगों का बीस होता है। तो यहाँ पे बीस का सबको क्या कर दीजिए प्लस कर दीजिए। जैसे ही प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए अठारह एक उन्नीस और बीस जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा उनचालीस हो जाएगा। तो हम लोगों का इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों उनचालीस आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। बस तरीका को समझिए, ए का एक, उसी प्रकार से ए सी ई कैसे लिखा था नाइन, यानी सब संख्या, यानी ए का लेटर नंबर जोड़ा है, ए का एक होता है, सी का तीन होता है, ई का पाँच, अभी बता चुके हैं उस तरीके से याद करके ए का एक होता है, आर देखिएगा अठारह नंबर पे, अट्टी होता है बीस नंबर पे, जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा उनचालीस हो जाएगा। तो प्रश्नवाचक चिन्ह पर क्या आएगा उनचालीस आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या कर रहा है, देखिए हम लोगों का ब्लड रिलेशन से दिया गया है कि सी की माता, हम लोगों का क्या बोला है दोस्तों, देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि सर सी माता है किसका, ए और बी की। तो देखिए हम लोग कर लेंगे जो जो दिया गया बस उसका सिंबल कर लेंगे और बना लेंगे इसको। जैसे देखिए दिया गया दोस्तों, जैसे दिया गया हम लोगों का संबंध कर रहा है कि सी माता है ए और बी की, क्या करेंगे, ठीक है सर यहाँ पे बना लेते हैं कि सी इस जगह बना लेते हैं कि सी माता है किसकी, तो सर ए और बी दो व्यक्ति है, यानी ई दोनों का क्या है माता है कौन, तो सी। तो जो माता रहेगा तो यानी फीमेल जेंडर के लिए माइनस, यानी महिला के लिए माइनस, पुरुष के लिए क्या लेते हैं प्लस। और महिला यानी कि जो अगर माँ है तो ऊपर रहेगा, और जैसे हम लोग बच्चे हुए तो उसके क्या रहेंगे दोस्तों नीचे रहेंगे। तो यानी कि कहने का मतलब सी माता है ए और बी का। उसके बाद बोला यदि डी पति है बी का, यानी डी जो है दोस्तों पति है किसका है, तो ये देखिए बी का, यानी डी जो है, डी क्या है दोस्तों पति है, डी पति है बी का, तो ये बोल दिया है कि डी पति है किसका बी का, तो इसका अर्थ डी यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों प्लस हो जाएगा और बी क्या हो जाएगा माइनस। ये बात बोला है कि डी पति है किसका बी का, तो ठीक है सर। तो सी यहाँ बोल रहा है कि तो सी कौन है डी की, यानी सी जो है कौन है डी का, तो डी का कौन हो जाएगा, तो सास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस तरीका को देखिए ना, कह रहा है कि सी माता है ए और बी का, तो अभी हम लोग पता ही नहीं कर पाए थे कि ए और बी क्या था, लेकिन जैसे ही बोला यदि डी पति है बी का, तो यहाँ क्लियर हो गया कि डी पति है किसका, बी का, तो बी हम लोगों का महिला जेंडर होगा तभी तो डी पति है इसका, तो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसीलिए हम लोगों का यहाँ से कहेगा कि सर हम लोगों का पूछा क्या है कि सी कौन है, सी कौन है डी की, यहाँ से क्या पूछा है डी की कौन हो जाएगा सी, तो सास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया दोस्तों हम लोगों का रैंकिंग से दिया गया है, क्रम व्यवस्था वाले से। आप अंत तक बने रहिए, आपको सभी तरीके के देखने को मिलेगा क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि सिर्फ अलग अलग जितने भी एग्जाम में आए हुए हैं उसी चैप्टर से। देखिए एक कक्षा में सोहन का स्थान ऊपर से सातवां, ट्रिक आपको बता चुके हैं दोस्तों कि इसका सबसे आसान ट्रिक हम लोगों का क्या है, ट्रिक हमेशा आपको बताएं कि कुल बराबर सूत्र हमेशा आप याद रखिएगा कि कुल बराबर सूत्र क्या होता है कि सर हम लोगों का होता है ऊपर क्या कर देंगे, ऊपर आप प्लस क्या कर देते हैं दोस्तों नीचे, ऊपर प्लस क्या नीचे, अब माइनस क्या कर देते हैं वन। यही ट्रिक आप याद रखिएगा कि ट्रिक कुल बराबर ऊपर प्लस नीचे और माइनस क्या वन। बस आप बैठा दीजिए, जो जो कह रहा है उसको बैठा दीजिए। करे कि देखिए करे कि सोहन का स्थान ऊपर से क्या है दोस्तों सातवां, तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है सातवां, तो ऊपर से है सातवां, सातवां स्थान पे हो गया। नीचे से कितना स्थान पे है तो सर नीचे से छब्बीसवां, तो यहाँ पे क्या कर देंगे छब्बीस कर देंगे। अब माइनस क्या कर देंगे वन, ये माइनस कहाँ से आया वन सर, तो ये फॉर्मूला है, ये क्या है फॉर्मूला यानी ट्रिक है हम लोगों का। तो जैसे इधर दे दीजिए छब्बीस में सात जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तो सर छब्बीस चार तीस और तीन क्या हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस में एक घटा देंगे तो जैसे ही घटा देंगे तो क्या हो जाएगा आंसर बत्तीस हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों बत्तीस। किस ऑप्शन में हम लोगों का दिया गया ऑप्शन नंबर बत्तीस, तो देखिए ऑप्शन नंबर थर्ड में है सर, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। समझ गए होंगे कि इस तरीके के प्रश्न आए तो हम लोग कैसे करेंगे। ट्रिक को याद रखिए कि ट्रिक क्या होता है, कुल बराबर ऊपर प्लस नीचे और माइनस क्या वन, तो क्या कर देंगे जो ऊपर से दिया नीचे से दिया और वहाँ क्या कर देंगे माइनस, तो इसका आंसर क्या निकल जाएगा बत्तीस निकल जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है दोस्तों हम लोगों का दसवां नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नीचे दिए हुए शब्दों का सार्थक क्रम, यहाँ पे क्या बोला दोस्तों सार्थक क्रम को दर्शाता है। सार्थक क्रम का दो ही लॉजिक होता है दोस्तों कि एक लॉजिक हम लोगों का होता है क्या, छोटा से क्या होता है बड़ा की ओर चलेगा, छोटा से क्या चलेगा बड़ा की ओर। और एक दूसरा क्या होता है दोस्तों कि इनमें से काम क्या होगा। दूसरा हम लोगों का क्या लॉजिक लगाएंगे कि काम सबसे पहले इसमें क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए दोस्तों तो हम लोगों का क्या होगा कि आखिर किस तरीके से इसको अरेंज करेंगे, यानी पहले क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए पहले हम लोग क्या करेंगे पहले पौधा होगा कि पहले बीज होगा कि पहले फल होगा कि पहले फूल होगा, तो इस तरीके का दिया है। तो देखिए आपको बताते हैं कि यहाँ पे कैसे करेंगे हम लोग। यानी सबसे पहले जो दिया गया उसको रखेंगे। पहले क्या करेंगे सर, यहाँ पे हम लोग बीज रखेंगे। क्या रखेंगे, बीज रखेंगे, ठीक है सर, बीज रख दिए। बीज रखने के बाद हम लोग क्या करेंगे, बीज जैसे ही रोपेंगे तो क्या होगा, पौधा होगा। तो बीज के बाद क्या होगा दोस्तों, पौधा होगा। पौधा के बाद क्या होगा, हम लोगों का फूल होगा। यानी कि पौधा के बाद हम लोगों का क्या आएगा, फूल आएगा। और वही फूल आगे चलकर क्या बन जाएगा दोस्तों, फल बन जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, फल बन जाएगा। तो देखिए आप क्या क्या इसका क्रम रखे, आप उस क्रम को देख लीजिए कि सर बीज रखे हम लोग, एक बीज क्या नंबर पे है तो तीन नंबर पे है, तो यहाँ पे तीन नंबर पे क्या कर लेंगे, बीज कर लेंगे। पौधा क्या नंबर पे था तो एक नंबर पे, तो एक नंबर पौधा। फूल क्या नंबर पे था तो फूल सर हम लोगों का चार नंबर पे, तो यहाँ पे फूल चार नंबर पे। उसी पर फल क्या नंबर पे है दो, तो यानी कि तीन एक चार दो। इसका क्रम क्या होगा दोस्तों, तीन एक चार दो। किसमें नजर आया, तीन एक चार दो, ऑप्शन नंबर फोर देखिए सर एकदम क्रम में दिया गया है तीन एक चार दो, तो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यानी पहले हम लोगों का बीज होगा, फिर पौधा होगा, फिर फूल होगा, फिर फल होगा। तो इस तरीके से क्रम में रखेंगे तो ऑप्शन नंबर फोर आपका सही होगा। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है हम लोगों का, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन। ये भी प्रश्न इसी तरीके के देखे हैं एग्जाम में कि निम्नलिखित अक्षर श्रृंखला में कितनी बार P इस प्रकार उपस्थित है कि P के बाद P के बाद क्या आना चाहिए दोस्तों, कहना है कि P के बाद N और O आता है। तो देखते हैं सर हम लोगों का P के बाद N और O कहाँ आता है। तो देखिए तो P के बाद क्या आना चाहिए, तो P के बाद हम लोगों का N और क्या आना चाहिए दोस्तों, O आना चाहिए। तो सर ये देखिए हम लोगों का एक जगह मिल गया कि P के बाद N और O यहाँ पे मिला, ठीक है सर, P के बाद N और O, और कहीं मिल रहा है क्या, P के बाद ये देखिए N और O यहाँ पे मिल गया, ठीक है सर, और P के बाद ये देखिए यहाँ पे मिला दोस्तों N और क्या O, यानी कि यहाँ कितने जगह मिला <clears throat> P के बाद क्या दोस्तों N और O। तो देखा जाए तो तीन बार हम लोगों को मिला, तो ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया है कि तीन जगह है, तो तीन क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस तरीका को समझिए कि वहाँ साफ साफ बोला है कि कितनी बार हम लोगों का P इस प्रकार है कि P के बाद जो है हम लोगों का क्या क्या आना चाहिए, तो सर N और O आना चाहिए। तो देखिए ना आपको दिख गया क्या क्या दिखा सर, ये देखिए यहाँ पे हम लोगों को एक जगह दिखा यहाँ पे, ठीक है सर, अंडरलाइन जो कर रहे हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे हम लोगों को दिखा और एक यहाँ पे दिखा, तो इसीलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका सही हो जाएगा कि P के बाद N और O है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों का क्या कर रहा है, यानी कि हम लोगों का दिया है दोस्तों डिक्शनरी से शब्दकोश वाले जो पूछे जाते हैं एग्जाम में उस तरीके के प्रश्न दिया है। तो देखिए कैसे करेंगे, करें निम्नलिखित अक्षर निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के अनुसार क्रम में रखना है। तो इसको क्या रखना है दोस्तों, क्रम में रखना है। तो देखिए कैसे करेंगे, सबसे पहले आप कॉमन, कॉमन का मतलब मिल क्या क्या रहा है, तो देखिए बी ओ बी ओ, इसमें तो बी ओ मिल रहा है सर, इसमें भी बी ओ मिल रहा है, इसमें भी हम लोगों का बी ओ मिल रहा है, इसमें तो यू आ रहा है। तो पहले देखिए इस डिक्शनरी में हम लोग कैसे रखते हैं, ए से लेकर हम लोग रखते हैं दोस्तों जेड तक, यानी ए होगा पहले बी, उसके बाद बी आएगा, फिर C D E F G, इस तरीके से डिक्शनरी में हम लोग वर्ड को रखते हैं। यानी हम लोगों का देखा जाए कि पहले तो बी वाला आएगा, इसके बाद देखिए बी तो सभी ऑप्शन में था, उसके बाद देखिए ओ ओ ओ, तो यू आएगा पहले कि ओ आएगा, तो पहले ओ आएगा, ठीक है सर। ओ के बाद हम लोगों का क्या आएगा, ओ के बाद देखिए यहाँ पे ए है, यहाँ पे एन है और यहाँ पे यू है। तो सर ओ के बाद हम लोगों का ए आएगा, तो यानी स्टार्ट कहाँ से होगा, फोर नंबर से स्टार्ट होगा, यानी चौथा नंबर से स्टार्ट होगा दोस्तों। पहले जो है हम हम लोग डिक्शनरी में यदि शब्द रखेंगे तो इसी को रखेंगे। क्यों रखेंगे, बोल तो रहे हैं कि बी बी सब में कॉमन हटा दीजिए। ओ ओ देखिए तीन जगह है, तो तीन जगह ओ है, ठीक है सर। और यहाँ पे यू आ रहा है, तो यू को हटाइए क्योंकि यू तो बहुत दूर ना हो जाएगा, पहले ए बी सी डी में ओ आएगा, तो ओ आया, ओ के बाद फिर देखिए यहाँ पे यू आ गया, यहाँ पे एन आ गया, यहाँ पे ए आ गया, तो इसका आ रहा है फोर वाला से स्टार्ट होगा सर। और फोर वाला से देखिए ई ऑप्शन नहीं हो सकता, हम लोगों का ई ऑप्शन नहीं हो, हो सकता है। तो यहाँ पे कर लीजिएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, और यहाँ पे कर लीजिएगा ऑप्शन नंबर ई क्या थर्ड, यानी एक और थर्ड हम लोगों का नहीं हो सकता है, ठीक है सर, एक और क्या थर्ड नहीं हो सकता है। उसके बाद देखिए चार वाला तो एक एक ऑप्शन, यानी कि एक और इसमें आ रहा है, तो देखिए चार के बाद फिर क्या रखेंगे, तो B O B O B O, O के बाद यहाँ ए आया, ओ के बाद यहाँ एन आया और यू आया। तो सर ए के बाद हम लोगों का यू पहले आएगा कि एन आएगा, तो एन आएगा, तो यानी चार के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, दो हो जाएगा। दो के बाद हम लोगों का क्या हो जाएगा कि सर दो के बाद हम लोगों का फिर ई एक नंबर हम लोग रख देंगे, क्या रखेंगे दोस्तों, यानी एक नंबर रख देंगे, तो इस तरीके से उसके बाद हम लोगों का तीसरा रख देंगे। तो हम लोगों का यहाँ भी कर लीजिएगा, यानी कि एक नंबर ई हुआ, ये दो नंबर हुआ, तो ई क्या हो जाएगा तीन नंबर पे। तो इस तरीके से क्रम रख लीजिए। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा सर, ऑप्शन नंबर इसका आंसर क्या निकलेगा हम लोगों का, फोर वाला निकलेगा। क्या निकलेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर फोर। बस आप तरीका को समझिए कि कैसे कर रहे हैं इस तरीके के प्रश्न। देखिए अगर आप नहीं समझे दोस्तों तो एक बार अच्छे तरीके से देख लीजिए ताकि आपको समझ में आए कि सर ई हम लोगों का एक नंबर में है और ई हम लोगों का कितने नंबर पे है, दो नंबर पे है। उसी प्रकार से यहाँ भी कर लीजिएगा दोस्तों, एक नंबर, इधर दो, इधर ई क्या हो जाएगा तीन नंबर पे। देखिए ना हम लोगों का यहाँ पे टाइपिंग में थोड़ा सा अथी हुआ है, तो देखिए कोई दिक्कत नहीं कर रहा है। निम्नलिखित शब्दकोश को शब्दकोश के अनुसार क्रम में रखना है। तो अब देखिए हम लोग क्रम में आप कैसे रखिएगा, तो आपको बताएं कि पहले डिक्शनरी में क्या आएगा, ए वाला आएगा, फिर बी वाला, फिर सी डी ई, इस तरीके से जेड तक जाएगा। तो पहले देखिए बी आ रहा है तो बी बी को हटाइए, बी से हमको कोई मतलब नहीं रहा। उसके बाद देखिए ओ आ रहा है, फिर ओ आ रहा है, फिर ओ आ रहा है, यू आ रहा है। तो सर यू तो बहुत दूर में है, ओ आया, ओ के बाद चेक कीजिए, ओ के बाद देखिए यहाँ पे एन आ गया, यहाँ पे ए आ गया, यहाँ पे यू आ गया। तो पहले क्या आएगा सर, ए वाला आएगा। तो हम लोगों का फोर से स्टार्ट होगा, यानी फोर से स्टार्ट होने वाला देखिए कितना ऑप्शन है, ये हम लोगों का नहीं हो सकता है और ये नहीं हो सकता है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो और ऑप्शन नंबर थर्ड तो ऐसे छट गया। उसके बाद देखिए ओ के बाद हम लोगों का क्या आएगा सर, तो ए आया, ए के बाद क्या आएगा, एन आएगा, एन के बाद ही हम लोगों का उधर जाएगा दोस्तों, यानी कि हम लोगों का दूसरा वाला हो जाएगा। दूसरा के बाद फिर हम लोगों का यू के बाद क्या लिखा हुआ है यहाँ पे बी यू एन. आप देखिए बहुत सारा स्टूडेंट एक और दो में कंफ्यूजन होंगे, तो बी उसके बाद ओ है तो पहले ओ ना आएगा उसके बाद यू आएगा, इसीलिए हम लोगों का एक आएगा दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही हो जाएगा, ना कि ऑप्शन नंबर एक। तो कौन सा सही हो जाएगा, एक इधर तीन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है हम लोगों का। देखिए जैसे दिया गया दोस्तों अगला प्रश्न हम लोगों के सामने, यानी कि देखिए एक टाइप से हम लोगों का पजल टाइप बोल लीजिए या सीटिंग अरेंजमेंट टाइप में जैसे भी बोल लीजिए दोस्तों, ये प्रश्न आया है एग्जाम में, तो देखिए कैसे रखेंगे, यानी क्रम व्यवस्था में बैठाना है। करा कि सीमा का छोटा भाई, और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये भी प्रश्न देखे गए हैं कि कई बार एग्जाम में देखे गए हैं, रिपीट किया है कि सीमा का छोटा भाई सोहन है। तो ठीक है सर, यहाँ पे कर लेते हैं हम लोग क्या, सीमा कर लेते हैं। सीमा का छोटा भाई कौन है, तो कह रहा है कि सीमा का छोटा भाई सोहन है। तो ये देखिए यहाँ पे कर लेते हैं दोस्तों, सीमा का छोटा भाई क्या हो जाएगा, सोहन, ठीक है। और सीता से आयु में क्या है, बड़ा है, तो इसका अर्थ है सीता यहाँ पे आ जाएगा दोस्तों, सीता क्या हो जाएगा यहाँ। ये देखिए जैसे जैसे कहा था, कह रहा है कि सीमा का छोटा भाई है सोहन, तो सीमा से क्या होगा, छोटा होगा, यानी कि नीचे में होगा। और लेकिन कह रहा है कि लेकिन सीता से आयु में बड़ी है, तो सीता से आयु में बड़ी कर दिए कौन दोस्तों, सोहन। उसके बाद देखिए कह रहा है कि श्वेता जो है दीप्ति से छोटी है, और किंतु यहाँ पे गौर करेंगे किंतु सीमा से बड़ी है, यहाँ पे बोल दिया है कि श्वेता जो है सर हम लोगों का दीप्ति से छोटी है। श्वेता किससे छोटी है, दीप्ति से। तो इसका अर्थ है यहाँ पे ऊपर में क्या हो जाएगा सर, हम लोगों का दीप्ति हो जाएंगे, इधर से क्या हो जाएंगे, दीप्ति हो जाएंगे, तो ऊपर हम लोगों का दीप्ति हो जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा, तो सर नीचे हो जाएगा हम लोगों का क्या, तो नीचे हो जाएगा सर श्वेता। नीचे क्या बैठा देंगे सर, श्वेता बैठा देंगे। देखते चलिए कैसे किए हम लोग श्वेता, लेकिन सीमा से क्या बड़ी, तो बस हो गया। देखिए ना कुछ भी नहीं किया, यदि आप एक बार गौर से देखिएगा ना तो बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि सीमा का छोटा भाई सोहन है। तो देखिए सीमा यहाँ लिखे और सीमा के जस्ट नीचे उसको बैठाए, यानी सोहन हो गया। उसके बाद करा है कि सीता से आयु में क्या है दोस्तों, बड़ा, तो सीता से आयु में बड़ा हो जाएगा, बड़ा जो रहेगा तो वो ऊपर जाएगा ही जाएगा, और जो छोटा है तो क्या करेंगे, नीचे लिख देंगे, ठीक है। उसी प्रकार से बोला दोस्तों कि श्वेता जो है दीप्ति से छोटा है, यहाँ बोल दिया कि श्वेता जो है हम लोगों का किससे छोटा है, दीप्ति से छोटा है, तो दीप्ति ऊपर होगा उसके नीचे, और किंतु किंतु सीमा से बड़ी है, तो देखिए सीमा से क्या हो रहा है, बड़ी हो जा रहा है श्वेता, और दीप्ति से क्या हो रहा है दोस्तों, छोटी हो जा रहा है। तो कह रहा है कि आयु में सबसे बड़ी कौन है, तो सबसे बड़ा कौन हो गया दोस्तों, दीप्ति हो गया, जो कि ऑप्शन नंबर में है, क्योंकि जो सबसे ऊपर है वही सबसे बड़ा, जो सबसे नीचे में है वही सबसे छोटा, तो सबसे बड़ा कौन हो जाएगा दोस्तों, दीप्ति, जो कि ऑप्शन नंबर एक आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बहुत सारा स्टूडेंट ऐसे लगाते हैं, यहाँ पे ऐसे बैठाएंगे, ऐसे बैठाएंगे, वैसे बैठाने में आपका समय बहुत ज़्यादा खर्च होता है और प्रश्न जल्दी से सॉल्व हो ही नहीं पाता है। इसलिए जो तरीका बता रहे हैं दोस्तों, इसको एक बार यदि आप अच्छे तरीके से समझ लेते हैं कि सर जो बड़े रहते हैं ऊपर होगा, जो छोटे होते हैं वो नीचे होंगे, तो आपको प्रश्न तुरंत ही बन, बन जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया दोस्तों हम लोगों का कैलेंडर से कैसे प्रश्न पूछा है, देखिए किस तरह घुमा के दिया है। करें यदि माह की पांचवी तिथि मंगलवार है तो, यहाँ पे गौर कीजिएगा अंडरलाइन है, तो माह के तीसरे शुक्रवार के तीन दिन बाद कौन सा तिथि होगा। video को पॉज करके और कोशिश कीजिए दोस्तों कैसे करेंगे। तो देखिए हम लोगों का क्या लिखा है, यदि माह के पांचवी तिथि, यानी पांचवी तिथि का मतलब पांचवा तारीख को क्या लिखा है दोस्तों कि मंगल दिया है, तो पांचवा तारीख को क्या लिख दिया है उसने, मंगल लिख दिया है। ठीक है सर, मंगल यदि हम लोग लिख दिए तो ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, मंगल लिख दिए। अगर देखा जाए पाँच के पहले क्या होगा, चार होगा, चार के पहले क्या होगा, तीन होगा, तीन के पहले दो होगा, दो के पहले क्या होगा, एक। तो अगर पहला दिन गौर किया जाए तो क्या होगा, तो सर पहला दिन हम लोगों का अगर देखा जाए तो यहाँ क्या हो जाएगा, शुक्र हो जाएगा। पहला दिन क्या हो जाएगा, देखिए ना, पहला तारीख को शुक्र हुआ, फिर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी पांचवी तिथि को अगर मंगल है तो पहला तारीख शुक्र हो गया। देखिए यदि कह रहा है कि माह की पांचवी तिथि को मंगल है तो ठीक है सर, यानी कि शुक्र हो गया। शुक्र के बाद क्या आएगा दोस्तों, यानी शुक्र के बाद क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा शुक्र के बाद शनि, रवि, सोम और मंगल। तो बिल्कुल हम लोगों का हो गया। यानी देखिए ना, इस शुक्र के बाद क्या होता है, शनि, शनि के बाद रवि, रवि के बाद सोम, सोम के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, मंगल हो जाएगा। यानी पहला तारीख भी शुक्र होगा। ठीक है सर, ये बात समझिए, पहला तारीख शुक्र होगा। शुक्र के बाद पांचवी तारीख को क्या हुआ, मंगल हुआ। मंगल के बाद देखिए फिर अगला आएगा, यानी कि हम लोगों का छठा आएगा। छठा के बाद क्या आएगा दोस्तों, सतवां आएगा। सतवां के बाद क्या आएगा, आठवां। तो आठवां तारीख फिर क्या हो जाएगा दोस्तों, हम लोगों का शुक्रवार हो जाएगा। गौर कीजिएगा कैसे कर रहे हैं, बस तरीका को समझिए कि आठवां तारीख को भी क्या हो जाएगा सर, हम लोगों का शुक्र हो जाएगा। जिस तरीके से यहाँ पांचवां तारीख को दिया था और यहाँ पहला तारीख को शुक्र हुआ। तो अगला जो शुक्र आएगा कब आएगा, तो देखिए शुक्र हो गया, शुक्र के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, शनि हो जाएगा, फिर रवि हो जाएगा, फिर सोम हो जाएगा, फिर मंगल हो जाएगा, फिर हम लोगों का बुध हो जाएगा, बृहस्पति हो जाएगा, शुक्र हो जाएगा। तो आठ के बाद देखिए नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, यानी कि सर हम लोगों का अगला देखा जाए तो यहाँ पंद्रह तारीख को हम लोगों का क्या आ जाएगा। अब बोला भी है कि यानी कि तीसरे शुक्रवार, तो तीसरा शुक्रवार यहाँ पे आ गया, तो ठीक है सर, तीसरा शुक्रवार इस जगह पे आया, यानी पंद्रह तारीख को तीसरा शुक्रवार। तो पंद्रह यानी कि यहाँ देखिए आप क्वेश्चन को पढ़िए, यदि माह के पांचवी तिथि मंगलवार, यानी पाँच तारीख को मंगलवार था, तो उसी माह के तीसरे शुक्रवार, यहाँ बोला है दोस्तों कि तीसरा शुक्रवार, तो तीसरा शुक्रवार यानी कि तीन तो शुक्रवार होना चाहिए, पहला भी शुक्रवार है, उसके बाद हम लोगों का आठ तारीख शुक्रवार, एक पंद्रह तारीख को शुक्रवार आया, तो शुक्र के तीन दिन बाद, तो शुक्र के तीन दिन बाद यानी कि कौन तारीख हो जाएगा, पंद्रह के बाद क्या हो जाएगा, सोलह आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा और क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठारह हो जाएगा। तो तारीख हम लोगों का क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बस तरीका को समझिए, रटिए नहीं कि इस तरीके के प्रश्न आए तो हम लोग कैसे करेंगे, बस लॉजिक को समझना है कि आखिर हो कैसे रहा है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। आपको फिर भी लगता है कि डाउट किसी भी तरीके के क्वेश्चन में, टेलीग्राम का लिंक दिया गया video के डिस्क्रिप्शन में, वहां से टच करके आप जरूर वहां पे कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए तो रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, तो क्या तारीख हो जाएगा दोस्तों, अट्ठारह तारीख हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए हम लोगों का आयु से संबंधित कभी-कभी मैथ में भी आते हैं, लेकिन कभी-कभी रीजनिंग में भी ज़्यादातर देखे हैं दोस्तों कि आयु वाला कभी-कभी रीजनिंग में भी दे दिया है। तो कह रहा है कि रहीम और उसके चाचा की आयु 30 वर्ष का अंतर है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे मान लेंगे, यानी कि क्या करेंगे कि सर रहीम, रहीम की वर्तमान क्या कर लेंगे दोस्तों, रहीम की वर्तमान आयु, रहीम की वर्तमान आयु क्या मान लीजिए एक्स वर्ली, एक्स वर्ष, ठीक है सर। और कह रहा है कि रहीम और उसके चाचा, यानी अब यहाँ पे कर लीजिए दोस्तों उसके चाचा, यहाँ पे कर लीजिए, आगे कर लीजिए उसके चाचा, उसके चाचा की, उसके चाचा की, देखते चलिए कैसे कर रहे हैं, वर्तमान आयु। तो वर्तमान आयु यहाँ पे क्या कर लेंगे दोस्तों, उसके चाचा की वर्तमान आयु क्या करेंगे, यानी 30 वर्ष का अंतर है। यदि अगर आज रहीम जो है एक्स वर्ष है तो उसका ताता चाचा क्या हो जाएंगे दोस्तों, एक्स प्लस क्या हो जाएंगे हम लोगों का 30 हो जाएंगे। चाचा क्या हो जाएंगे 30 प्लस, क्योंकि 30 वर्ष का अंतर है। अंतर का मतलब अगर ई एक्स है तो एक्स प्लस क्या हो जाएगा, हो जाएगा दोस्तों 30 हो जाएगा। हमेशा इस तरीके के प्रश्न को आप लॉजिक को याद रखिए कि इस तरीके के प्रश्न आए तो हम लोग ऐसे करेंगे, यानी मान लेंगे रहीम एक्स हो जाएगा और उसका चाचा क्या हो जाएंगे दोस्तों एक्स प्लस तीस। अब देखिए यहीं पे बात को गौर करेंगे कि आखिर होगा इस जगह से क्या, यानी सात वर्ष क्या लिखा है दोस्तों, बाद लिखा है। तो यहाँ पे कर दीजिए कि सात वर्ष, सात वर्ष बाद, बाद रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे सात सात जोड़ देंगे, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा सर एक्स प्लस क्या हो जाएगा हम लोगों का सात हो जाएगा। और उसी प्रकार से उसका यानी चाचा में भी जुटेगा, चाचा यानी कि इधर हो जाएगा सर हम लोगों का, यानी उनका आयु का योग, तो बीच में प्लस कर देंगे, इधर लिख देंगे एक्स प्लस तीस प्लस क्या कर देंगे दोस्तों सात, और उनकी आयु का योग बोला है कि कितना हो जाता है छियासठ वर्ष हो जाता है। प्रश्न आपका सॉल्व हो चुका है, बस एक लाइन आप कीजिएगा प्रश्न सॉल्व हो चुका है। कैसे देखिए, तो यहाँ पे हो जाएगा सर एक्स प्लस क्या हो जाएगा सात हो जाएगा, यहाँ प्लस का प्लस इधर हो जाएगा सर एक्स और तीस सात क्या हो जाएगा हम लोगों का इधर सैंतीस हो जाएगा, और प्लस क्या हो जाएगा दोस्तों छियासठ, जोड़ लीजिए तो इधर हो जाएगा सर टू एक्स प्लस सैंतीस में तीन दे देंगे तो इधर हो जाएगा तीस और इधर चार, चवालीस हो जाएगा, तो इधर चवालीस कर दिया, इधर क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का छियासठ हो जाएगा। तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा हम लोगों का छियासठ, अब माइनस क्या कर देंगे दोस्तों चवालीस। तो ठीक है सर, जैसे ही चवालीस करेंगे तो देखिए टू एक्स बराबर हम लोगों का कितना निकल जाएगा, घटा दीजिए तो सर इधर हो जाएगा बाईस, क्या निकल जाएगा हम लोगों का बाईस। तो देखिए एक लाइन बस और, और क्या आंसर कर लिए। देखिए तो इधर हो जाएगा सर टू एक्स बराबर निकला हम लोगों का बाईस, तो यहाँ पे कट जाएगा, टू से कट जाएगा दोस्तों, एक्स का मान कितना निकल जाएगा ग्यारह हो जाएगा। देखिए दो से कट जाएगा, दो एक दो, यानी एक्स बराबर क्या हो जाएगा ग्यारह। तो कहने का मतलब कह रहा है कि चाचा की आयु क्या है, तो ग्यारह में तीस ग्यारह जोड़ लेंगे दोस्तों, चाचा यानी कि x plus क्या थे तीस थे, तो x plus तीस थे, यहाँ पे गौर कीजिएगा तो ग्यारह रख देंगे, यानी कि x चाचा का निकालेंगे दोस्तों, चाचा का माने है क्या हम लोगों का x plus तीस, तो ग्यारह प्लस तीस कर देंगे तो दोस्तों हम लोगों का क्या हो जाएगा इकतालीस, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे कि इस तरीके के प्रश्न आए तो हम लोग कैसे करेंगे, बस तरीका को समझिए, आप रटिए नहीं क्वेश्चन कि हो कैसे रहा है हम लोगों का सॉल्व। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है हम लोगों का, कह रहा है दोस्तों विषम की पहचान करें, तो कौन सा इनमें से अलग है सर। विषम का मतलब ही वही होता है, और कभी भी इस तरीके के प्रश्न है यानी लेटर वाला दिया गया है और विषम पूछ रहा है तो हमेशा एक ही लॉजिक लगाइएगा सबसे पहले। ये देखिए डब्लू से यदि टी पे जाएंगे तो माइनस कितना लेटर करना होगा, तीन लेटर करना होगा। टी से यदि क्यू पे जाएंगे तो यहाँ भी कितना लेटर करना होगा, तो माइनस सर हम लोगों का क्या करना होगा, तीन लेटर माइनस करना होगा। उसी प्रकार से देखिए क्यू से यदि एन पे जाएंगे तो यहाँ भी माइनस तीन तीन, यानी कहने का मतलब ये देखिए तीन लेटर घटाया है, यहाँ से जाएंगे तो तीन लेटर घटाया है, यहाँ से जाएंगे दोस्तों तीन लेटर क्या क्या है घटाया, सब में सर तीन तीन लेटर घटा रहा है। देखिए एम से यदि आई पे आएंगे तो कितना लेटर, तो यहाँ पे सर हम लोगों का चार लेटर घटाया। आई से यदि हम लोग डी पे जाएंगे तो सर आई से यदि हम लोग डी पे आएंगे तो डी का चार और इधर नौ, तो कितना लेटर घटाया दोस्तों हम लोगों का पाँच लेटर घटाया, और यहाँ पे कितना लेटर घटाया, तीन लेटर घटाया है। उसी प्रकार से इसमें देखिए दोस्तों के से यदि एच पे आएंगे तीन लेटर घटाया, एच से यदि ई पे आएंगे तीन लेटर घटाया, और ई से बी पे जाएंगे तीन। देखिए सब में तीन तीन लेटर घट रहा है, लेकिन कहानी कहाँ पे ख़राब किया तो ऑप्शन नंबर थर्ड में देखिए इसी में कर दिया है, कभी चार तो कभी पाँच तो कभी तीन, इसीलिए हम लोगों का ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों विषम हो जाएगा। मेरा कहने का मतलब तीन तीन लेटर घटा रहा है, जैसे डब्लू से टी पे आ रहे हैं तो देखिए ना डब्लू से टी पे आ रहे हैं तीन लेटर घट रहा है, उसी प्रकार से टी से क्यू पे आ रहे हैं तो तीन लेटर घटाना, यानी देखिए ना टी के पहले क्या आएगा दोस्तों क्यू, यानी तीन लेटर घट रहा है, उस तरीके से यहाँ पे लॉजिक लगाए हैं, इसीलिए ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों टोटल इस video में 16 प्रश्न रखे थे। चैनल पे पहली बार आए तो रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी video डालेंगे तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए, क्योंकि हमारा चैनल एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम उस तरीके के प्रश्न करवाते हैं जो बार बार रिपीट करते हैं, पूछे जाते हैं, आगामी एग्जाम में आ सकते हैं।
ओके दोस्तों, थैंक यू. फिर आप लोगों से अगले video में मुलाकात होगी और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ टेलीग्राम से ले लीजिएगा, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।